फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे American writer Pearl S Buck की एक ऐसे के बारे में जिसका नाम है India through a traveller's eye. ये उनकी कलेक्शन My Several Worlds का एक हिस्सा है, एक छोटा सा एक्सट्रैक्ट है और इसमें उन्होंने इंडिया में बिताए हुए अपने समय को डिस्क्राइब किया है। क्या कुछ उन्होंने नोटिस किया है इंडिया के बारे में और किस तरह से वो नोटिस करती हैं कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो इंडियन पीपल को ऑप्रेस कर रहे हैं और धीरे-धीरे उनकी जो लिविंग स्टैंडर्ड्स है वो और भी ज़्यादा बुरी होती जा रही है। लेकिन साथ ही वो ये भी नोटिस करती हैं कि इंडिया अब वो पुराना इंडिया नहीं रहा, वो डेवलप कर रहा है और वो आज़ादी चाहता है और वो तैयार है कि वो अब अपनी लड़ाइयाँ खुद लड़े और चाहे इसके लिए कितनी भी कुर्बानियाँ क्यों ना देना पड़े, इंडिया इसके लिए पूरी तरह से तैयार है। तो फ्रेंड्स, ये एक तरह से कहें तो एक ट्रैवलॉग है, राइटर इंडिया आती हैं उस समय के बारे में। फ्रेंड्स, Pearl S Buck एक अमेरिकन राइटर और नॉवेलिस्ट थी। उनका जन्म हुआ था 26 जून 1892 में और उनकी डेथ हुई थी 6 मार्च 1973 में। उन्हें जाई जेंझू के नाम से भी जाना जाता था। ये फ्रेंड्स एक चाइनीज़ नेम है क्योंकि Pearl S Buck काफ़ी समय तक चाइना में भी रही हैं। ये कह सकते हैं कि उनकी अपब्रिंगिंग जो है वो चाइना में हुई है, उनका बचपन वहीं बीता है, तो ये चाइनीज़ नेम भी वो यूज़ किया करती थी। साथ ही उन्हें पुलित्जर प्राइज़ और नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर दोनों ही जो बहुत बड़े और इम्पॉर्टेंट अवार्ड्स हैं वो भी मिल चुके हैं। और उनकी फेमस वर्क्स में A House Divided, China Sky, The Child Who Never Grew इस तरह की वर्क शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और इस एसे को समझते हैं। फ्रेंड्स, इस एसे की स्टार्टिंग होती है और जो राइटर हैं वो बताती हैं कि इंडिया जो है वो उनके लाइफ के बैकग्राउंड में हमेशा से जुड़ा रहा है और वो बताती हैं कि इसकी शुरुआत उनके बचपन से ही होती है। बचपन में उनके जो फैमिली डॉक्टर थे वो भी एक इंडियन थे और जो उनकी वाइफ थी वो उन्हें इंडिया के बारे में बहुत कुछ बताती थी। साथ ही वो अपने फादर से बुद्धिज़्म के बारे में जानती थीं और ये भी उन्हें पता चला था कि ये जो बुद्धिज़्म रिलीजन है, जो लॉर्ड बुद्ध हैं, उनका जन्म कहाँ हुआ था तो इंडिया में। तो इंडिया के लिए उनकी इज्जत जो है वो उनके बचपन से ही शुरू रही है। इसके बाद वो आगे बढ़ती हैं और बताती हैं कि ये जो वर्ड है कलर, इसका सही मतलब तो इंडिया आके ही उन्हें पता चला है, क्योंकि यहाँ जो कलर है वो यहाँ की सिर्फ सीनरी में ही नहीं है, यहाँ के लोगों में भी है। यानी उनके जो स्किन कलर हैं वो भी काफ़ी डिफरेंट हैं। अगर आप कश्मीर आएंगे तो वहाँ के लोग क्या हैं, बहुत गोरे हैं, बिल्कुल इंग्लिशमैन की तरह, उनकी आंखें हरी होती हैं, बाल ब्राउन होते हैं, बिल्कुल अलग कलर होता है उनके बॉडी का।
लेकिन जैसे जैसे आप साउथ की तरफ मूव करते जाएंगे तो जो लोगों की स्किन के कलर हैं वो थोड़े डार्क होते जाते हैं। अगर आप मिडिल इंडिया में रहें तो वहाँ के लोगों की जो कलर होती है वो चॉकलेट ब्राउन होती है। और और नीचे आते जाएंगे, साउथ इंडिया की तरफ बढ़ते जाएंगे, लास्ट छोर तक पहुँच जाए अगर इंडिया के, तो वहाँ पर स्किन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है, कभी-कभी तो अफ्रीकन से भी मैच करता है। तो यही समझा रही हैं कि कलर जो है वो इंडिया में एक काफ़ी बड़ी बात है, लेकिन लोगों में डिफरेंसेस नहीं हैं, एक दूसरे को कलर के आधार पे लोग जज नहीं करते। उनका तो ये कहना है कि जो इंडियंस हैं वो ब्लैक पीपल और वाइट पीपल, इन दोनों रेसेस के बीच में एक तीसरी रेस बनती है। यानी जैसे अफ्रीकन पीपल हैं उन्हें ब्लैक माना जाता है, अमेरिकन पीपल हैं उन्हें वाइट माना जाता है, लेकिन इंडियन पीपल जो हैं वो ना अफ्रीकन्स में आते हैं ना अमेरिकन्स में, तो वो अपनी खुद की एक तीसरी रेस बनाते हैं। आगे फ्रेंड्स, ये जो पोएट हैं, ये राइटर हैं, वो बताती हैं कि चूँकि उनका बचपन जो है वो चाइना में बीता है, तो इनकी ये जो पूरी फैमिली है, अमेरिकन फैमिली है, ये काफ़ी समय तक चाइना में रहती थी। लेकिन जो इनका डॉक्टर था, फैमिली डॉक्टर, वो एक इंडियन था। तो आप समझ सकते हैं कि इंडिया में कितना नॉलेज है, एजुकेशन है कि एक चाइनीज़ कंट्री में एक अमेरिकन फैमिली के लिए एक इंडियन डॉक्टर है। तो इस तरह से उन्हें बचपन से ही ये पता था कि जो इंडियंस हैं वो बहुत समझदार हुआ करते हैं। और इसके लिए वो एग्जाम्पल्स देती है गांधी जी का, जिन्होंने इंटरनेशनल रिवॉल्यूशन स्टार्ट कर दिया। इंडिया में तो उनकी इज़्ज़त होती ही है, लेकिन पूरी दुनिया में उनकी इज़्ज़त होती है, इतने पॉपुलर रहे हैं वो। और साथ ही वो बात करती हैं जवाहरलाल नेहरू का, ये बताती हैं कि वो कितने इंटेलिजेंट रहे हैं, उनके लिखे हुए वर्क्स जो हैं वो बताते हैं कि कितना नॉलेज है उनके अंदर। और फिर बात करती हैं वो विमेन के बारे में, ये कहकर कि पहली बार कोई विमेन प्रेसिडेंट बनी है यूएन जनरल असेंबली की, और वो भी कौन, तो एक इंडियन। और वो कौन थी फ्रेंड्स, तो विजया लक्ष्मी पंडित, बहुत ही फेमस रही हैं वो। तो वो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली की पहली विमेन प्रेसिडेंट रही हैं। और इस बात का उन्हें आश्चर्य है राइटर को कि इतने सारे डेवलप्ड कंट्रीज़ में आखिर एक इंडियन विमेन कैसे चुनी गई। वो कहती हैं कि लोग अक्सर कहते हैं कि इंडियंस जो हैं वो बेवकूफ़ हैं, वो बारबरिक हैं, उतने डेवलप्ड नहीं हैं, लेकिन ये सभी बातें जो हैं वो इंडियंस के सपोर्ट में आती हैं और बताती हैं कि इंडियंस बहुत ही इंटेलिजेंट होते हैं। आगे बढ़ती हैं वो और वो बताती हैं कि जब वो इंडिया आई तो उन्होंने क्या देखा। वो कहती हैं कि वो ताजमहल देखने इंडिया नहीं आई थी, लेकिन उन्होंने ताजमहल को देखा और वो भी चांद की रोशनी में देखा, जब ताजमहल सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगता है।
वो फतेहपुर सिकरी देखने नहीं आई थी, जबकि उन्होंने उसे भी देखा, और ना ही वो दिल्ली में जो पुराने राजाओं के राज थे उन्हें देखने आई थी, लेकिन उन्होंने ये सारी चीज़ों को देखा। वो आगे कहती हैं कि मैं इंडिया आई थी दो तरह के ग्रुप्स से मिलने के लिए, यानी इंडिया के जो लोग हैं वो कई ग्रुप्स में बटे हुए थे और ये दो तरह के ग्रुप से मिलने आई है। पहला ग्रुप है जो शहरों में यंग इंटेलेक्चुअल्स रहते हैं, यानी जो नौजवान पढ़े लिखे नौजवान हैं उनसे मिलने आई हैं, उनकी बातों को समझने आई हैं। और दूसरा वो कहती हैं कि वो गांव में जो रहने वाले पिजेंट्स हैं, जो किसान हैं, जो खेती करते हैं, उनसे मिलने आई हैं। वो कहती हैं कि असली इंडिया जो है ये इन्हीं दोनों ग्रुप्स में बटा हुआ है और वो जानना चाहती हैं कि आज का जो भारत है वो आखिर क्या सोचता है ब्रिटिशर्स के बारे में, जो वर्ल्ड वॉर हुई है हाल में उसके बारे में, और अपनी आज़ादी के बारे में। तो सबसे पहले वो शहरों में जाती हैं, वहाँ पर जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो नौजवान पढ़े लिखे नौजवान हैं, उनसे बातें करती हैं और बताती हैं कि जो इंडिया के नौजवान हैं वो गुस्से में हैं, रेस्टलेस हैं, और इसका कारण ये है कि उन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ब्रिटिशर्स को सपोर्ट किया था, इंग्लैंड को सपोर्ट किया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, उनके साथ लड़े इस उम्मीद में कि जब ये वर्ल्ड वॉर ख़त्म होगा तब इंडिया को उसकी आज़ादी लौटा दी जाएगी। लेकिन ब्रिटिशर्स ने ऐसा नहीं किया और उनसे कहा कि आप अभी आज़ादी के लिए रेडी नहीं हैं, आपका देश अभी तैयार नहीं है। और इस बात पर जो राइटर है वो पूछती हैं कि आखिर भला कोई देश तैयार कैसे हो सकता है, इसके लिए कोई नियम थोड़ी है कि आप इस तरह के काम कर लेंगे तो आप तैयार हो चुके हैं आज़ादी के लिए। आज़ादी तो एक तोहफ़ा है, आपको आज़ादी उन्हें देनी होगी, वो खुद ही अपने आप को डेवलप कर लेंगे, आपको उन्हें बस उनके हाल पर छोड़ देना होगा और कभी-कभी उनकी मदद करनी होगी। तो इसी बात के कारण जो भारत के नौजवान हैं, पढ़े लिखे नौजवान, वो बहुत ही गुस्से में हैं और साथ ही वो प्लान कर रहे हैं कि अब ये जो दूसरा वर्ल्ड वॉर होगा इसमें भारत इंग्लैंड का साथ नहीं देगा। अगर इंग्लैंड ने प्रॉमिस नहीं किया कि वो भारत को उसकी आज़ादी लौटाएगा तो इंडियंस उसका सपोर्ट नहीं करेंगे। अब जो राइटर हैं वो पूछती हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में आपने ऐसा क्यों नहीं किया, आपको ये शर्त तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ही रखनी थी। तो इस पर जो भारतीय हैं वो कहते हैं कि हमें पता था हमारे पास सिर्फ दो ऑप्शंस हैं, या तो हम बारबेरिक लोगों में चुने, यानी वो लोग जो जंगली हैं, जो लोगों की लाइफ्स में वैल्यू नहीं देते, या हम सिविलाइजेशन में चुने, यानी ब्रिटिशर्स में चुने जो भले ही गलत बिहेव करते हैं लेकिन उनका रहने का तरीका सही है, उनके बीच में न्याय है, जस्टिस है। और इसीलिए उन्होंने अपनी मांगों को बगल रखकर इंग्लैंड को सपोर्ट किया। तो इससे पता चलता है कि जो भारतीय हैं वो सिर्फ खुद के बारे में नहीं सोचते, पूरी समाज, पूरी सभ्यता के बारे में सोचते हैं।
मगर अब ऐसा नहीं होगा। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इंग्लैंड को इंडिया को प्रॉमिस करना होगा। अगर इंग्लैंड प्रॉमिस करेगा तब ही इंडिया उसके साथ लड़ेगा, वरना उसके खिलाफ लड़ेगा, और इसके बारे में इंग्लैंड कुछ नहीं कर सकता है। तो ये सब कुछ सुनकर राइटर जो हैं वो इंडियन से बहुत इम्प्रेस्ड हुई हैं। साथ ही वो बताती हैं कि इन सब के पीछे कहीं ना कहीं गांधी जी का भी हाथ है, जो कि नॉन वायलेंस को सपोर्ट करते हैं, इंडियंस को प्रगति के राह पे ले जाना चाहते हैं, चाहते हैं कि इंडिया डेवलप करे, लेकिन वो लड़ाई झगड़े को सपोर्ट नहीं करते हैं। तो वो गांधी जी के प्रति भी अपने लिए बताती हैं कि वो गांधी जी की रिस्पेक्ट करती हैं और उनके मॉरल्स को एक्सेप्ट भी करती हैं। लेकिन अब यहाँ से राइटर आगे बढ़ती हैं। शहरों का हाल तो उन्होंने जान लिया, वहाँ के नौजवानों का हाल जान लिया, लेकिन असली भारत कहाँ है वो तो गाँव में है। तो वो गाँव की तरफ आती हैं, एक गाँव में जाती हैं वो घूमने के लिए और वहाँ पर के अपने एक्सपीरियंस को बताती हैं। सबसे पहली चीज़ जो वो नोटिस करती हैं, वो देखती हैं कि वहाँ कितनी गरीबी है। इतनी गरीबी आखिर कैसे हो सकती है अगर ब्रिटिशर्स पिछले 200 सालों से इंडिया पर राज कर रहे हैं, तो आखिर इतनी गरीबी, इतनी प्रॉब्लम्स कैसे है? 200 सालों में भी ये प्रॉब्लम्स ख़त्म क्यों नहीं हुई? वो कहती हैं कि वो चाइना में भी रही हैं, लेकिन चाइना के भी जो फार्मर्स हैं वो बहुत खुश हैं। जिस तरह की हालात इंडिया में हैं, सिर्फ रशिया के ही जो फार्मर्स हैं वो ही थोड़े इस तरह के हालात में हैं, लेकिन वो भी दूसरी बात के कारण। रशिया में नाजी वाला रूल था, काफ़ी कुछ प्रॉब्लम्स थे हिटलर्स के कारण, तो इस तरह के कारण वहाँ पर हालात बिगड़े हुए थे। लेकिन भारत में तो ऐसी सिचुएशन नहीं है। तो भारत के किसान आखिर इतने गरीब क्यों हैं? क्यों उनके पास खाने पीने तक की चीज़ें नहीं हैं? उनके बच्चे जो हैं वो आखिर इतने कमज़ोर क्यों हैं? यानी जो इंडियन बच्चे थे, गांव के बच्चे, बहुत ही पतले हुआ करते थे और उनकी आंखें अंदर को धसी हुई होती थी, बड़ी-बड़ी नज़र आती थी। अगर कुछ बड़ा होता था तो वो था उनका पेट। यानी ये भी एक बीमारी है, कमज़ोर शरीर, बड़ा पेट और धसी हुई आंखें। ये सब कुछ क्या दिखाती हैं? भूख को। और ये सब कुछ देखकर उन्हें बड़ा दुख होता है। वो कहती हैं कि जब भी ब्रिटिशर्स ऐसे इन बच्चों को देखा करते होंगे तो उनकी रूह कैसे नहीं कांपती होगी कि कैसे वो इंडियंस के साथ इतना गलत बिहेव कर। आगे वो ये भी कहती हैं कि इंडियंस की हालत इतनी ख़राब इसलिए सिर्फ नहीं है कि ब्रिटिशर्स उन पर ध्यान नहीं देते, कहीं ना कहीं जो इंडियन पीपल हैं उनमें ब्लेमिंग की हैबिट है, वो दूसरों पर आरोप लगाते हैं। उनकी अगर हालत ख़राब है तो वो अपनी हालात को सुधारने की कोशिश नहीं करते, वो सिर्फ ब्रिटिशर्स को ब्लेम करते हैं ये कहकर कि चूंकि तुम हम पर रूल कर रहे हो तो हमारा ख्याल रखना तुम्हारा ज़िम्मा है, तुम नहीं रखोगे ख्याल तो हम मर जाएंगे। और इस बात के लिए कहीं ना कहीं इंडियन ज़िम्मेदार हैं, तो सिर्फ ब्रिटिशर्स को ब्लेम नहीं किया जा सकता। अब ये जो राइटर हैं वो आगे बढ़ती हैं और बताती हैं कि मैं एक गांव गई थी, एक इंडियन विलेज घूमने गई थी, जहाँ इतने बुरे हालात नहीं थे, मॉडर्न एजुकेशन वहाँ पे पहुँचा था, एक आध गाड़ी भी वहाँ पर जो कार्स हैं वो भी जाती थीं। तो वो बताती हैं कि मैं उस गांव में पहुँची, वहाँ मिट्टी के घर थे और झोपड़ियाँ थीं, लेकिन सब कुछ बहुत ही साफ़ सुथरा था। और उस घर का जो मालिक था, जिस घर वो गई थी, वो घर का सबसे बड़ा बेटा नहीं था बल्कि छोटा भाई था। जो घर का सबसे बड़ा बेटा था उसे एक पैरालिसिस अटैक हुआ था और वो घर के बाहर चटाई बिछाकर नेट लगाकर लेटा करता था। जो घर का मालिक था उसने बताया कि ये मेरे बड़े भाई हैं और ये बहुत ही समझदार हैं, पूरा गांव जो है वो इनसे सलाह मांगने आता है, इसीलिए ये बाहर ही बैठे रहते हैं ताकि कोई भी आए इनसे मुलाकात कर सके और जो एडवाइस चाहिए वो उसे मिल सके। इस पर जो राइटर हैं वो नोटिस करती हैं कि भले ही वो जो बूढ़ा आदमी है वो बीमार है, उसे पैरालिसिस अटैक है, लेकिन वो बहुत ही क्लीन है, उसने बड़े साफ़ सुथरे कपड़े पहने हैं और चूंकि वो राइटर की भाषा नहीं समझता, इंग्लिश नहीं जानता, फिर भी वो राइटर से बहुत ही प्लेजेंटली बिहेव करता है। यानी उसे ये देखकर कि वो एक ब्रिटिशर है, अमेरिकन है, वो बुरा नहीं फील करता है, बल्कि उनसे मुस्कुरा कर बातें करता है। अब ये जो घर का मालिक है ये राइटर को अंदर लेकर जाता है और उन्हें खाना भी खिलाता है। और राइटर बहुत इम्प्रेस होती हैं इंडियन कल्चर से, जहां उन्हें केले के पत्ते पे खाना खिलाया जाता है, खाना खाने से पहले उनका दायां हाथ धुलवाया जाता है। इन सभी चीज़ों को वो नोटिस करती हैं और बड़ी खुश होती हैं इंडियन तौर तरीक़ों से। लेकिन साथ ही वो ये भी बताती हैं कि इंडियंस जो हैं उनके मन में काफ़ी सारी धार्मिक विचारें होती हैं, लेकिन उन्हें उन्हें फॉलो करना होता है। जैसे जो घर का मालिक था वो उनकी तरफ घूम कर नहीं खा रहा था, पीठ दिखा कर खा रहा था, लेकिन इस बात का उन्हें बुरा नहीं लगता। वो कहती हैं कि मैं दूसरे धर्मों की रिस्पेक्ट करती हूँ, मैं जानती हूँ कि उनकी धर्मों में क्या मान्यता है, कास्ट सिस्टम है वहाँ पर, और किस तरह से वो खाना खाने के लिए जो अपने घर के बर्तन हैं उसमें दूसरे कास्ट के लोगों को नहीं खाने देते। तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं उनकी भावनाओं को रिस्पेक्ट करती हूँ। और इस तरह से वो अपने गांव के बारे में, उस गांव के बारे में बताती हैं किस तरह गांव के लोग अक्सर उस आदमी के घर आया करते थे, उनसे बातें किया करते थे। तो यहाँ पर इसे ख़त्म करते हुए वो लास्ट के कुछ लाइंस में कहती हैं कि उन्होंने अपने घूमने का, ये जो इंडिया में उनका ट्रैवल जर्नी रहा, उसके बारे में उन्होंने बुक्स लिखी। उसमें उन्होंने इंडियंस के बारे में भी लिखा, चाइनीज़ पीपल के बारे में भी लिखा और साथ ही ब्रिटिशर्स और अमेरिकन्स के बारे में भी लिखा। वो कहती हैं कि हर धर्म में कहीं ना कहीं यही बात सिखाई जाती है कि भगवान जो हैं वो एक हैं। हमारे धर्म में भी सिखाया जाता है कि गॉड एक हैं, क्रिश्चियंस में भी यही माना जाता है। साथ ही वो ये मानते हैं कि भगवान जो हैं वो सभी से प्यार करते हैं, सभी धर्मों में माना जाता है और ये माना जाता है कि हम सभी जो हैं वो भाई हैं, यानी जितने भी पीपल हैं, जितने भी ह्यूमंस हैं, सब एक दूसरे के भाई हैं, सब एक बराबर हैं। तो अगर इस तरह की मान्यता है, इस तरह की बातें मानी जाती हैं, तो क्यों जो अमेरिकन्स हैं, जो ब्रिटिशर्स हैं, वो इन बातों को भूल चुके हैं और इंडियंस के साथ सही बर्ताव नहीं किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मेरी किताब जो है वो इन लोगों के समझ में नहीं आती, उन्हें पज़ल लगता है, उन्हें लगता है कि आखिर ये क्या लिखा है। लेकिन जो इंडियंस हैं वो तुरंत ही मेरी बातों को समझ जाते हैं, क्योंकि जो बातें वो कहते हैं वो उनमें विश्वास रखते हैं, उनका फेथ सच्चा है, उनकी भावनाएँ सच्ची हैं और वो किसी के बारे में बुरा नहीं सोचते। सभी को इंडियन से कुछ ना कुछ सीखना पड़ेगा। वो भले ही परफेक्ट नहीं हैं, लेकिन हमसे बेहतर ज़रूर हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पर ये ऐसे जो है ये ख़त्म हो जाती है Pearl S Buck की India through a traveller's eye.